हाई और मिनमे प्रहु आजना मैंने ढेवरा यदी एक कप फुल क्रीम फुल फेट प पाऊडर इसमें डालेंगे हम वन घ्यळ कप पाडर शुगर ये कि भाम जैनी को वन बाई थरी कप पानी एक दफा फिर वन बाई थरी कप पानी दो दफा तो टोटल हमें इसमें डालें दो ड्राफ नीबू का रस लेमन जूस चॉकलेट के साथ लेमन का टेस्ट अच्छा जाता है तो जरूर डालिएगा और अब हम इसमें दीरे दीरे करके टोटल 12 टेबिल स्पून के तो मैं दो बाई भार वन बाई तरी कप पानी डाल रहे हूं तो मतलब तोटल 12 टेबिलिश्पून पानी में डालूंगी तो दीरे दीरे करके आपको टोटल 12 टेबिलिश्पून पानी डालना है अगर आपको ऐसे अνदादा नहीं हो रहा तो एक गारा पेस्ट बना ले एक बार गारा बेटर बना ले चॉकरेट का ताकर जब हम इसे फ्रीज करें तो वो आच्छे से जम ना चाहिए तो दीरे दीरे पानी डालें और थिक कंसिस्टंसी बना लें पानी को दीरे दीरे डालें टोटल 12 टेपश्पोन पानी जाएगा यहां दो दफ़ा 1 तो इसे फेटते रहें और पानी आप फेटेंगे तो इसमें लंस गुटलिया नहीं बनेंगी और आपको पानी का अंदाजा भी होता जाएगा दीरे-दीरे के इसमें कितना पानी जाएगा तो मिक्स करते रहें इसको तो यहां तक मैं दीरे-दीरे पानी डालती जा रहे हूँ आपको पूरा लंबाई से दिखा रहे हूँ ताकि आपको बनाने में परिशानी नहा हो तो यह देखें मैं कितने मज़े मज़े से पानी डाल के mix कर रही हूँ consistency देखें यह paste की consistency में अब आगया है देर यह देखें इतना गाड़ा better होना चाहिए तो यह यहां पर मैंने इसमें डाल दिया अब यह बचा कुचा मैं इसमें पूरा डाल रही हूँ तो अब हम इस बेटर को क्या करेंगे तीन सो में डिवाइट करेंगे और फिर तीन कलर चाहिए देखें मैंने पूरा डाल दिया तो दो दफ़ा मैंने वन बाय थरी का पानी डाला है अगर कब से हिसाब से आप डाल रहे हैं तो अगर टेबल स्पून के हिसाब से डाल रहे हैं तो बारा टेबल स्पून पानी अब हम इस बेटर को तीन सो में डिवाइट करेंगे और तीनों में अलग-अलग color डालेंगे तो मेरे पास तीन liquid color available है एक में मैं डाल रहे हूं red दूसरे में green तीसरे में blue तो आपके पास अगर color नहीं है तो आप color बना सकते हैं घर में वो भी उसकी भी recipe है मेरे channel में बीट रूट का color ले लें पालक का color ले लें तो ये देखें तीनों color हमारे ready हैं अब हम इसे piping bag में fill करेंगे और अगर आपके पास silicon matte नहीं है मैं silicon matte पे चॉकले चिप्स बनाऊंगी अगर आपके पास silicon matte नहीं है तो आप किसी भी white paper पे butter या तेल लगा के use करें या butter paper market में मिलता है या फॉाइल पेपर यूज करें जो भी आपके पास available हो इन मेंसे वो आप इस्तमाल कर सकते हैं यहाँ पे मैं पतली मोटी जैसी चिप्स आपको बनानी है वैसे बनाएं तार बनाएं एक लंबाई में तो ये देखें green color की भी अब मैं बना रही हूँ दूसरी साइड पे मेरे डेडी बना रहे हैं पिंक कलर के चिप्स यहाँ पे मैं green color की बनाती जा रही हूँ इसी तरीके से हम पूरे मेट को फिल करेंगे और फिर इसे फ्रीजर में रख देंगे एक घंटे के लिए ताके जो चिप्स हैं वो जम जाए तो हमाई चॉकलेट चिप्स बनकर रेडी हो जाएंगी तो पूरा मेट एक मेट काफी है तीन बेक्स के लिए तो यह टोटल में ने तीन कलर के पाइपिंग बेक खाली कर लिए है और यह एक मेट बर गया है फ्रीज कर लेते हैं एक घंटे के लिए फिर हम इसे उड़ता रहेंगे फ्रीज होने के बाद यह खुद ही अलग हो जाएंगी सिलिकान मेट से तेंक यू फॉर वाचेंग प्लीज लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब यूर व्यूज मेटर से लॉड प्रेस बेल आइकन बटन यह देखें कितनी आसानी से जम गई हैं आराम से निकल रही हैं मेट से तेंक यू फॉर वाचेंग प्लीज लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब यूर व्यूज मेटर से लॉड थैंक यू